तो पर कमें दोस्तों नमस्कारे आप सभी का देखिए बीकॉम समेश्टर फोर में बीबीम के यू में किस टाइप से कोशेन आएंगे आपके एंटरप्रेंटर्णर्शिप डेवलप्मेंट में हम लोग इस वीडियो में पूरा सिलिबस जानेंगे ठीक है और यहां पे एकज लेते हैं यहां पे कि आपका यह जो टेपर है बीकॉम में समेश्टर फोर में बीबीम के यू में यहां रखा गया है एंटरपर्णर्शिप डेवलप्मेंट बहुत से लोग रखे हैं बहुत से क्या लगबाग 90 परसंट रखे हैं 10 परसंट इदर उदर रखे हैं तो एंट तोच आप तूवनों जिसको अबज्यक्टिव मोलते हैं एक पषैंधि निष्ण इनिस्ट ठिक है जिसको सब्जक्टिव मोलते है तो सब्जक्टिव आयe का लिखनी के आपका अब कॉसर्चिं के टाइप से Çब मह जाना लेते है कि सेट का पुलप्रम होता क्या है? मुई तरह से कला ठीक है इसकिल हुनर हाँ हुनर इसका सही अर्थ होता है तो इसकिल एनहेंस्मेंट को और इसका फुलपाम होता है अब देख लेते हैं तो यहां पर आपकी कॉस्चिन किस टाइप साई सबसे पहले यह जान लेते हैं देखिए यहां पेपर जो है आपका 50 marks का होता है कितने number का 50 number का होता है बववा समझला अब इटा में जो है मतलब इसमें आपके group A and group B दो भागों में बटा होगा ठीक है एक होगा group A group A जो होगा इसमें आपके group A होगा आपका 8 marks का कितने number का 8 number का एरे यार एक चीश तो पता ना भूल गया कि यहां पर 50 marks का पेपर है जिसमें से 10 number जो है आपका internal हो चुका है हां हो चुका है सबका तो बचा कितना 10 marks internal हो चुका है बचा 40 marks यह 40 marks होगा आपका external exam इसमें external exam 40 marks ठीक है इसमें पेपर जो रहेगा दो भागों में बटा होगा group A यह 8 marks का होगा जिसमें question number 1 जो रहेगा इसमें 4 एक नमर्या कोशित रहेंगे objective ठीक है question number 1 आपका 8 marks complete हो जाएगा group A group B में जो आपके question आएंगे वो आएंगे आपके 8 marks वाले 4 question बनाना होगा ठीक है आप माक्स वाले 4 को question बनाना होगा total 6 को question होगा 8 number जिसमें से किसी 4 को बनाना होगा समझ गए बात को यानि कि गुरूप भी हो जाएगा आपका 32 नमबर का ठेक है और गुरूप A 8 नमबर का कुल मिला के 40 नमबर हो जाता है अब इसमें पास करने के लिए आपको कितना लाना होगा तो 10 नमबर का इंटर्नल और 40 नमबर का एक्सटर्नल दोनों मिला के अगर आप 20 नमबर लेते आते हैं ठेक है इंटर्नल और एक्सटर्नल दोनों मिला के जोड़के तो आप इस पेपर में पास मने जाएंगे ठेक है यहां तक मुझे लगता है कि सभी को समझ में आ गया होगा अब देखिए इसमें पढ़ना क्या है हिंदी में भी लिखा है और इंग्लिस में भी लिखा है मैं दोनों में ही दे दिया हूँ ठेक है तो पहले हम लोग समझ लेते हैं यूनिट वन यूनिट टू के थुरू कि देखिए आपके जो है यूनिट वन टू करके बाटा गया है सबसे पहले है यूनिट वन है ठीक है हम लोग हिंदी में भी जानेंगे इसमें पढ़ना है मीनिंग कॉंसेप करेक्टरिस्टिक्स एंड टाइप्स ऑफ एंटरपर्नेर्सिप अब देखिए इसका हम लोग हिंदी जानते हैं क्योंकि मैकसिमम बच्चे जो है वह हिंदी कहीं है जो भी इंग्लिस में है वह अपना पढ़ लिजेगा मैं अभी हिंदी में ही मैकसिमम चीज़े बताऊंगा देखिए पहला आपको पढ़ना है यहाँ पे उद्ध मिता का अर्थ कोश्चन आएगा पहला ही कोश्चन आ सकता है कि उद्ध मिता का अर्थ क्या है बताइए दो नमबर का कोश्चन टेक है चाहे उद्ध मिता की अवधारना को असपष्ट करें दो नमबर का कोश्चन उद्धमिता की बिसेस्ता बताइए दो नंबर का कोश्चन ठेक है उद्धमिता की परकार बताइए ये भी दो नंबर का कोश्चन रहेगा उद्धमिता का विकास कैसे होता है ये बड़ा कोशन आएगा ठीक है कि उद्धमिता का विकास कैसे होता है उद्धमिता की आउधारना विसेस्ता एंपरकार को बताईए ये भी बड़ा कोशन आजाएगा ठीक है तो मतलब एक से जादा अगर एक साथ जोड़ देना तो बड क्या पढ़ना है उद्धमिता की उद्धेजना समर्थन और इस्थीरता की सारवजनिक और नेजी पढ़नाली आवशकता उपलब्द और वित्त विपनन सहायता प्रद्धोगिकी और ओधोगिक आवास तक पहुंच ठीक है और कक्षा अब देखते हैं यह होगी आपका यून प्रजेक्ट की पहचान ठीक है रिपोर्ट का मुल्यांकन कैसे किया जाता है यह सबी कोशन आएंगे आपके बिजनेस उद्धमिता में अब देखें यहां पर कुछ बुक सजेष्ट किये गए हैं टोटल यहां पर आपकी चार बुक्स हैं तो बुक किताब पढ़ने का तो मेरे भाईयों दोस्तों बहनों ठीक है अब देखें यहां पर मैं कुछ चीज़े बता रहा हूं इसको देयान से सुनिएगा तो पर्दे की बिश्या भी जिसको सुन रहते हैं वह मैं ही था देखें दोस्तों आपको जो है इसमें कोश्चन जितने भी आएंगे सब टाच कर आँसर आपको मैकसिमम में करना है उससे ज़्यादा नहीं लिखना ठीक है यानि की एक पेज है ना एक पेज में दो दो माक्स वाले दोनों पर देना है अब आप बचे 8-8 marks वाले, 8-8 marks वाले का अंसर आपको करना है कितना, तो एक खड़ा पन्ना के दोनों साइड में, एक खड़ा पन्ना के दोनों साइड में, उपस कितना, अगर आपने की लिखने की स्पिट जादा है, तो एक खड़ा पन्ना का दोनों साइड और दूसरे खड़ा जो भी हो मैं जैसे भी करके आपको जो है question दे दूँगा previous year का upload कर दूँगा ठाइंक यू वाइव वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में और इसका पीडियो का लिक वीडियो का description में होगा वहाँ से download कर सकते हैं ठेक है